परसो इमेल आई कि बंते जी को हॉस्ट्पिटल में एड्मिट किया गया और वो डॉक्टर नीमोनिया बता रहे है मुझे ज़्युद्ध अजीब सा लगा कि अभी अभी दो ढ़ाई साल पहले वो नीमोनिया से दुरुस्त हो यह थे शंका भी हुई कि अच्छानक कैसे हो गया और फिर कल दूसरी मेल आई कि डॉक्टर कहिते है कि उनको सेप्सिस हुआ है और वो अभी बचने की कोई उम्मीद नहीं है तो इमेल में लिखा था ही विल डाय सून चार बज़े जब मैं महितरनाट से मिला वो कह रहे हैं मुझे पूछ रहे थे कि क्या आपने आपको पता है मैंने बोला हाँ आपसे भी ये अभी तो मुझे ऐसी मेल देखा मैंने कि बंते मिल डाय सून और उनसे बात करके मैं निकलने की ही तैयारी कर रहा था नागपुर के लिए तो दूसरी मेल आई कि ही डाय मुझे धक्का इसलिए लगा कि पीछले छे मैंने मैं पद्मलोक सिंटर में था और मुझे सववाग्य प्राप्त हुआ कि मैं तीन बार अधिस्ठान गया है और भंते जिससे मैं दो बार मिला पर प्रत्यक्ष तहर पर और जिस तरह से मैंने भंते को देखा अनुभव किया बात किया मुझे असास नहीं हुआ कि भंते इतने जल्दी हम में से चले जाएंगे पद्मलोक में उनके जो नीजी सेवक रहे हैं पीछले 22 साल से परमार था उनसे जब मेरी मुलाकात हुई और वह थी जुलई के एंड में तो वो कह रहे थे और वह एपरिल में मिलकर आया था भंते से मैंने जुलई में उनसे पूछा और आज़ी चर्चाने करेह तो निश्चीत तोर पर भंते के सेवक होने के वज़े से वानते जी के बारे में जानका रिली उन्होंने कहा कि भंते बावी बहुत अच्छे है और ऐसे ही बाते करते हुए उन्होंने कहा कि वो अभी पहले उनको उमीद नहीं थी जीने की लेकिन वो अभी सव साल जी सकते है तो परमारत ने कहा कि भाई बनते यू वान्टो लिव हंड्रेड येर्स आइधिंग यू शूड लिव वन जीरो एट येर्स 108 साल आपने जीना चाहिए तो ऐसे उमीद लेकर हम उनके साथ थे इसलिए मैंने कहा कि उनका जाना ये जो भी नजदीक के लोग थे उनके लिए बड़ा धक्का दायक रहा वो ये दी 25 सिन, 3 साल पहले हम में से नहीं रहते तो हमें उतना नहीं लगता कि वो बहुत ही सीरियस थे जब मैं 2016 में गया था जुलई में उस वक्त जब मैं उनसे मिला तो मुझे मिलने के लिए बहुत आनाकानी हो रही थी फिर भी 5-7 मिनट के लिए मुझे मिलने दिया था उस वक्त उनकी सेहत अच्छी नहीं थी वो उस वक्त समझ सकते थे लेकिन अभी जिस तरह से भनते थे वो एक अपने आप में बहुत ही अलग रग रहा था बहुत ही सतेज जिन्होंने भी उनके 93 जनमदीन का वीडियो देखा होगा जिसमें मैं उपस्तित था और 93 येर्स में जो केक काटने हमारे सामने जब आए उनका चेहरा उनका केक काटने का तरीका ये सब देखकर ऐसा कभी भी नहीं लग सकता था कि भनते ऐसे नहीं रहे जब आगस्त के order weekend में वो हमारे बीच में आए उन्होंने पदमसंभव shrine को तीन बार प्रदक्षिना की जोड़कर चक्कर लगाया और मंत्र कहा तो ये जो बाते हैं ये सब देखकर इसलिए कल की जो इमेल है और आज हमारे बीच में नहीं है ये बहुत ही मेरे लिए धक्खदायक है वैसे मैं दूसरी तरह से देखू तो स्वें को बहुत खुशनाजीब समझता हूं कि मैंने उनक कि एक किताब पढ़ी बुद्धत और मानव का अदर्श और उस किताब से मैं संगह में आया बाद में उन्होंने ही मुझे धमचारी की दिक्षा दी जो कुछ भी मैं हूँ मैं जब पद्मलोक में था तो आलोक नाम के बहुत सीनियर धमचारी है और बहुत अच्छे पेंट और बोधी सत्व के पेंटिंग से पूरा पद्मलोक के श्राइन सजाया हुआ है उनकी एक कवीता है मुझे वो पूरी कवीता याद नहीं है वो अभी मैं लेके है होगी मेरे पास अभी लेकिन उसमें से कुछ जो वाक्य मुझे छूग गये है वो मैं आपको बताता हूँ अच्छा है जो कुछ मैं अच्छा कर पाया वो सब कुछ आपकी वज़र से है और जो कुछ भी मुझे में खामिया है जो कुछ भी मुझे में बुराईया है वो मेरी कमजोरी है वो मेरा संबरम है वो मेरा ग्यान है आपका और मेरा साथ कभी न छूटे है यही वह कविता यह जो उन्होंने कुछ सालों पहले पोयम लिखी थी बंते को लेकर वह पोयम पढ़ी गई पीछले छे साथ छे महिने मानो मैं हमेशा ही बंते के संपर्क में रहा हूँ ऐसा माने तो चलेगा पद्मलोक में जो पद्मवद रहे वह हमेशा ही बंते की बात करते रहे हमेशा शीविरों में कुछ न कुछ रेफरंस आता रहा हमारे व्यक्तिकर संपर्क में संपर्क संदरबा आते रहे तो मैं ऐसा समझा कि हो च्छे मैने जो रहे वह हमेशा में बंते के संपर्क में हूँ भंते से ही मिल रहा हूँ, भंते की बारे में सुन रहा हूँ और अन्त में 22 सितंबर को जब मैं उनसे मिला मुझे कहा गया था कि आप तो यप्रिल में भी मिलकर गया है अभी तो जस्ट छे मैने के भी होने के है तो मैंने कहा कि मुझे केवल पाउ छोने के लिए जाने दीजिए मुझे ज्यादा समय नहीं चाहिए, पाथ सट मिनट मेरे लिए परियापता है और मैंने बुला अभी तो मैं छे मैने के बाद जा रहा हूँ इसके बाद पता नहीं कब आ पाउँगा, कब मुलाकात हो पायेगी भंते से नहीं तो इसलिए मैं केवल पाउच होने के लिए इजाज़त चाहिए उन्होंने मुझे समय दिया वो 22 सितंबर का मैं वाक्या बताता हूँ वो जो हमारा था वीकेंड था order members का वीकेंड था और वो ऐसा वीकेंड था जिन धम्मचारियों को भंते जी ने दिक्षा दी है ऐसे धम्मचारियों का वीकेंड था तो मुझे तो अभी 30 साल हो गया है धम्मचारी होकर ऐसे ही senior धम्मचारी उसमें थे और 22 तारिक को पहले फोटो निकालने का session था कि भंते शिश्य है भंते यहां आए तो गए साल से ही जब भी ऐसा वीकेंड होता है तो भंते जरूर आते हैं हमारे बीच में और फोटो निकालते हैं तो उस दिन फोटो निकालने का session था तो उस जो gathering थी भंते जी को जिनोंने दिख्षा दी थी ऐसे धम्मचारी धम्मचारीनियों की जो gathering थी उस gathering में फोटो सेशन था लाइबरेरी के गालरी में वहाँ जो कुछ भी arrangement की गई थी तो उस gathering में जो सबसे senior था वह धम्मचारी भंते के दाहिने साइड में बैठा और सबसे junior बैठा वह भंते जी के बाए साइड में बैठा और हमारा फोटो निकाला गया फोटो निकालने के बाद भंते जी को पूछा गया भंते वूड यू लाइक टू नो दे नेम आप दा order members those who are present तो भंते जी ने कुछ जवाब नहीं दिया फिर लगा कि भंते जी नहीं चाहते है तो इसलिए फिर इतना ही बताया गया भंते जी ने कहा who is on my right side तो उनको कहा कि ये अभया बैठे हुए है अभय तो बड़े हसे और उन्होंने हाथ मिलाया और उन्होंसे कहा oh you are here, very good to see you here और फिर बाय तरफ मुडे who is on my left side मैंने वाला भंते, I am wake रतना oh we are meeting after in the afternoon मैंने वाला yes भंते, we are meeting so इस तरह से बहुत सपस्टता से बहुत सजकता से 93 years पार होने के बाद भी जो उनकी कुशाग्र बुद्धी थी जो सजकता थी जो awareness था वो अपने आप में अलग था मुझे 11 बज़े ही बता आ गया कि आपको 12.5 बज़े भंते जी को मिलना है और उसके पहले ही उन्होंने कुछ कहा होगा तो 22 सितंबर की ये बात है मैं केवल पाउच चूने के लिए ही उनके पास गया तीन बार पंचांग प्रणाम करने के लिए ही उनके पास गया लेकिन हम लगबग 22-25 मिनिट तक बाते करते रहें और बहुत अच्छी तरह से बाती हुई इसलिए मुझे शक हुआ कि ये कैसा हो गया मुझे धक्का जो हुआ लगा इस वज़ा से कि अभी जस्ट एक मेहना भर हुआ है कुछ थोड़े से ज़्यादा दी तो इतने अच्छे स्थिती में बंते होने के बावजूद ये है मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा बंते जी का एक वाक्य मुझे हमेशा याद रहा है और जो उन्होंने भी कहा है बंते के गुरु पुझ जग्दिस कश्चप जी उन्होंने उन्हीं लेखे गे और क्यलिम पॉंग में उनको रुकाया और उनको सूचना की बोलो या आदेश दिया बोलो या गुरुदक्षिना बोलो उन्होंने कहा stay here and work for the good of गुद्धी जओ बंते बाद में कहते है कि my whole life I followed the instruction of my guru stay here and work for the good of गुद्धी जओ हम सभी यदी संगरक्षित के सिश्चे मानते है भंते के सिश्चे मानते है तो मुझे लगता है केवल इतना ही परियाप्त है कि हम जहां भी है वो बुद्ध धर्म के भलाई के लिए काम करें ये यदी हम कर पाते है तो हम अपने गुरू की इच्छा हमेशा के लिए पूरी करेंगे और करते रहेंगे जब 24 अप्रिल को 24 बाईस अप्रिल को जब मैं मिला था उन्हें उस वक्त पहली मुलाकार थी कभी कई सालों के बाद तो उनसे मैंने कहा कि मैं नागलोक में क्या करता हूँ और भारत के आनेका नेक प्रदेश में किस तरह से धम्मप्रचार और प्रसार का काम करनी की मैं कोशिश करता हूँ उन्हें लोकमित्र बार-बार उनको लिखते होंगे वो उनकी बात है लेकिन मैंने अपनी तरफ से जो कुछ भी बताया उससे बनते बहुत खुश रहे हैं और उन्हें ने कहा कि इतना ही परियापत नहीं है आप और ज़्यादा कीजिए अन्त बाइस सब्सितंबर के मुलाकात में कहा बनते मैं सब्तर साल का हो गया हूँ मेरी उम्र पूरी हो गई है भारतिय एक आदर स्टैंडर्ड के नुसार भारतिय संधर्व के नुसार लेकिन इसके आगे जो भी मुझे जीवन है मैं आपके आदेश के नुसार दम परचार और पसार का इश्काम करूँगा किसी भी आद्विस्टेशन में मैं स्वैम मोई हिस्सा नहीं लूँगा मुझे लगता है कि जो उनके गुरु ने उनको कहा और मैंने अपने जो गुरु को कहा वही मैं करता रहूंगा और वही आप भी किजिए इतना कहे कर जैविव यही आप जो उनके वाप भी किजिए आप भी किजिए इतना कहा जाना कहा प्लाव एक पारे नहीं लूँगा झालेक वहीं आप नहीं मैं लूँगा